दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं भारत के प्रमुख बांधों के बारे में, जो कि आपके वनडे एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है और जो पॉइंट यहाँ पे बताए जाएंगे उनको यहीं पे याद कर देना है। तो बढ़ते दोस्तों अपने पहले पॉइंट की तरफ। पहला पॉइंट है भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध है।
Subscribe now and press the bell icon.
इसकी ऊंचाई 260.5 मीटर है और ये बांध उत्तराखंड में भागीरथी नदी पर स्थित है।
Never miss an update.
दोस्तों ये भागीरथी नदी उत्तरकाशी के गौमुख ग्लेशियर से निकलती है, गौमुख से निकलती है और देवप्रयाग से भागीरथी नदी को हम गंगा के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर है, जो कि रिहंद बांध का एक जल क्षेत्र है। तो रिहंद बांध दोस्तों कहाँ पर स्थित है? ये यूपी में स्थित है, उत्तर प्रदेश में स्थित है और रिहंद नदी पर यह स्थित है। और इसका जो जल, जो इसकी बांध की वजह से जो जल इकट्ठा हो गया है उसको हम गोविंद बल्लभ पंत सागर के नाम से जान, जानते हैं, जो कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है दोस्तों। आगे बढ़ते दोस्तों अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट है भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है, ठीक है। और ये कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। और किस नदी पर स्थित है? महानदी पर स्थित है। इसकी लंबाई क्या है? इसकी लंबाई पच्चीस दशमलव सात नौ किलोमीटर है। दोस्तों ये तीन चार क्वेश्चन यहाँ पे बन चुके हैं, इनको, इन पॉइंटों को आपको याद रखना है और जो एग्जाम में किसी भी तरीके से इस क्वेश्चन को पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है, जिला याद रखना है, किस नदी पर है वो याद रखना है, इनके इस बांध की लंबाई कितनी है वो भी यहाँ पे आपको याद रखनी है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट है भाखड़ा नांगल बांध, जो कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। दोनों अलग अलग बांध है, भाखड़ा और नागल बांध, ये दो अलग अलग बांध है, ठीक है। नागल क्या है? पंजाब में स्थित है। बेसिकली दोस्तों ये बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है, पंजाब और हिमाचल की बॉर्डर पर स्थित है। और किस नदी पर स्थित है? सतलज नदी पर स्थित है। दोस्तों शुरुआत में मैंने जो पॉइंट वाइज यहाँ पे जो, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो रखे हैं, ठीक है।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
आगे हम इस वीडियो में जो पढ़ने वाले हैं वो स्टेट वाइज जितने भी इंपॉर्टेंट बांध है भारत में स्टेट वाइज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। कोई भी ऐरा गैरा क्वेश्चन नहीं, नहीं पढ़ेंगे, जो इम्पोर्टेंट होगा उसी को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कुछ आलतू फालतू की चीज़ें नहीं पढ़नी है। तो दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट पर बढ़ते हैं। आर्क आकार का भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो यहाँ पे कौन सा है? इडुक्की बांध, ठीक है। इडुक्की बांध जो आर्क आकार का सबसे बड़ा भारत का बांध है, ठीक है, जो केरल जिले में स्थित है, ठीक है। यहाँ पे आप फोटो देख सकते हो आर्क आकार का, ठीक है, ऐसा ये बांध दिखता है, इडुक्की बांध, याद रखना है आपको, इडुक्की बांध। जिला कौन सा है? केरल।
नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, प्रमुख बांधों में भारत का सबसे पुराना बांध तमिलनाडु में कावेरी नदी पर कल नई बांध है, ठीक है, इसको आपको याद रखना है। पुराना बांध कौन सा है? कल नई बांध। किस जिले में स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है। और किसने ये बनाया था, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, किसने ये बनाया था? तो यह बांध दूसरी शताब्दी में चोल राजवंश के राजा करिकल चोल द्वारा बनाया गया था, ठीक है। तो दोस्तों हम पढ़ने वाले हैं भारत के विभिन्न राज्यों में जो इम्पोर्टेंट बांध है उनको हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको अब बहुत ही ध्यान से देखना है और इनको यहीं पे याद करना है। तो जम्मू कश्मीर जो कि केंद्र शासित प्रदेश हैं और उनमें जो स्थित बांध है वो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उरी बांध जो कि झेलम नदी पर स्थित है, दुलहस्ती बांध ये चिनाब नदी पर स्थित है, सलाल बांध ये भी चिनाब नदी पर स्थित है और बगलिहार बांध ये भी चिनाब नदी पर स्थित है, ठीक है। तो चार बांध दोस्तों ये है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, परीक्षाओं में कई बार पूछे जाते हैं, तो आपको इनको याद करना है। आगे बढ़ते हैं, हिमाचल और पंजाब की सीमा पर जो है भाखड़ा नांगल बांध है, ठीक है। मैंने अभी बताया था आपको, डिस्कस कर करा था हमने इस बांध के बारे में। तो यहाँ पे बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है। तो बेसिकली हम हिमाचल प्रदेश में इसका ज़्यादा हिस्सा आता है, तो हिमाचल प्रदेश में हम इसको मानते हैं। तो हिमाचल प्रदेश में स्थित है, ठीक है। किस नदी पर स्थित? सतलज नदी पर स्थित है, ठीक है। यह बांध पंजाब, हरियाणा और राजस्थान राज्यों की संयुक्त बहुउद्देशीय परियोजना है। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है दोस्तों, किसकी? पंजाब, हरियाणा और राजस्थान, तीनों राज्यों की संयुक्त बहुउद्देशीय परियोजना है। आगे बढ़ते हैं, हिमाचल प्रदेश में कौन-कौन से बांध हैं, इंपॉर्टेंट बांध है, वही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चमेरा बांध जो कि रावी नदी पर स्थित है, पोंग बांध जो कि व्यास नदी पर स्थित है और नापता झाकड़ी बांध जो कि सतलज नदी पर स्थित है। ये तीन बांध दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, पंजाब में स्थित बांध को हम देखते हैं कौन सा इंपॉर्टेंट बांध है जो कि परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है, ठीक। तो रणजीत सागर बांध जिसको हम थीन बांध के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, थीन बांध के नाम से भी जानते हैं, और ये कहाँ पर स्थित है? रावी नदी पर स्थित है और पंजाब राज्य में स्थित है। बढ़ते हैं दोस्तों आगे, उत्तराखंड में स्थित बांध जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टिहरी बांध, जिसके बारे में हम आगे पढ़ चुके हैं, भागीरथी नदी पर स्थित है और उत्तराखंड में टिहरी जिले में स्थित है। इसकी ऊंचाई की बात हमने करी थी कि इसकी ऊंचाई थी दो सौ साठ दशमलव पाँच मीटर इसकी ऊंचाई थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश में स्थित बांधों के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यूपी में जो बांध है, कौन-कौन से बांध है जो इम्पोर्टेंट है, रिहंद बांध रिहंद नदी पर स्थित है, ठीक है। रानी लक्ष्मी बांध जिसको राजघाट बांध के नाम से भी जानते हैं, और ये बेतवा नदी पर स्थित है। किस नदी पर स्थित है? बेतवा नदी पर स्थित है, ठीक है। माता टीला बांध ये भी बेतवा नदी पर स्थित है। तो ये दोस्तों ये तीन बांध दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद करना है। बढ़ते दोस्तों आगे, गुजरात में कौन-कौन से बांध हैं वो हम देखते हैं। उकाई बांध ताप्ती नदी पर स्थित है, काकरापारा बांध ये भी ताप्ती नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट राजस्थान में देखते हैं कौन-कौन से बांध हैं जो कि इंपॉर्टेंट है हमारी परीक्षा की दृष्टि से देखें तो बिसलपुर बांध, ठीक है, जो कि बनास नदी पर स्थित है। माही बजाज बांध जो कि माही नदी पर स्थित है, ये भी माही नदी पर स्थित है, ठीक है। राणा प्रताप सागर बांध ये चंबल नदी पर स्थित है। तो आपको इससे ये पता भी चल रहा होगा कि नदियाँ जो है वो कौन-कौन से राज्य में स्थित है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बनता है, जब हम नदी वाला टॉपिक पढ़ेंगे तो वो उनमें हम डिस्कस करेंगे कि कौन सी नदी कहाँ पे किस राज्य में होकर बहती है, तो आपको पहले से ही कुछ आइडिया हो जाएगा इस टॉपिक को अगर हम आप ढंग से देखेंगे तो। तो हमने कहाँ कहाँ पे थे हम हम थे राणा प्रताप सागर बांध जो कि चंबल नदी पर स्थित है, और जो जवाहर सागर बांध जो कि चंबल नदी पर ही स्थित है। तो ये बांध आपको याद करने हैं। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश की ओर चलते हैं और जानते हैं कौन-कौन से बांध वहाँ पे स्थित है। तो गांधी सागर बांध जो कि चंबल नदी पर स्थित है, इंदिरा गांधी सागर बांध ये नर्मदा नदी पर स्थित है, और ओमकारेश्वर बांध परियोजना जो कि नर्मदा नदी पर स्थित है। ये मध्य प्रदेश के प्रमुख बांध आपको हमने बताए हैं। बढ़ते हैं दोस्तों आगे उड़ीसा की ओर। तो हीराकुंड बांध जो कि एक ही बांध है और कई बार परीक्षा में पूछा जाता है, आपको अभी तक याद हो चुका होगा ये हमने, क्योंकि हमने क्योंकि हमने पहले भी इसको डिस्कस कर दिया है। तो हीराकुंड बांध महानदी पर स्थित है और कहाँ पे स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। आगे दोस्तों कर्नाटक में देखते हैं हम कौन-कौन से जो बांध है वो इंपॉर्टेंट है। तो कृष्ण राज सागर बांध जो कि कावेरी नदी पर स्थित है, शिव समुद्रम बांध परियोजना ये भी कावेरी नदी पर स्थित है, और अलमाटी बांध ये कृष्णा नदी पर स्थित है, और तुंगभद्रा बांध ये तुंगभद्रा नदी पर, ठीक है, नदी पर, यहाँ पे नदी हो जाएगा, नदी पर स्थित है, तुंगभद्रा नदी पर स्थित है। बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट राज्य की ओर जो कि है तेलंगाना। देखते हैं यहाँ पे कौन-कौन से बांध स्थित है। नागार्जुन सागर बांध जो कि कृष्णा नदी पर स्थित है, पोचम बांध, पोचमपाद बांध जो कि श्री राम सागर प्रोजेक्ट के नाम से भी जाना जाता है और ये गोदावरी नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट राज्य की ओर, तमिलनाडु। तमिलनाडु में मोटूर बांध जो कि कावेरी नदी पर स्थित है, कलनाई बांध जो कि कावेरी नदी पर स्थित है। कलनाई बांध के बारे में हम आगे पढ़ चुके हैं कि ये बांध भारत का सबसे पुराना बांध है और चोल वंश के राजा ने इसको बनाया था। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट राज्य की ओर, केरल। केरल में दोस्तों इडुक्की बांध जो कि पेरियार नदी पर है, मुल्ला पेरियार बांध जो कि ये भी पेरियार नदी पर स्थित है, बनसुरा सागर बांध ये काबिनी नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट राज्य की ओर, झारखंड। ठीक है, तो झारखंड में जो बांध स्थित है वो मैथन बांध बराकर नदी पर स्थित है, तिलैया बांध ये भी बराकर नदी पर स्थित है, और पंचेत बांध ये दामोदर नदी पर स्थित है। नेक्स्ट राज्य दोस्तों पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में देखते हैं कौन कौन से बांध हैं। मयूराक्षी बांध जो कि मयूराक्षी नदी पर स्थित है, ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों।
आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र में स्थित बांध कौन कौन से हैं? तो दोस्तों महाराष्ट्र में एक koyna बांध है जो कि koyna नदी पर स्थित है, उजरी बांध है जो भीमा नदी पर स्थित है, और जायकवाड़ी बांध है जो कि गोदावरी नदी पर स्थित है। ये दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों, आपको इसको अच्छे से याद कर देना है। आगे बढ़ते हैं आंध्र प्रदेश में सोमाशिला बांध जो कि पेन्नार नदी पर स्थित है, श्रीशैलम बांध जो कि कृष्णा नदी पर स्थित है। ये दो बांध दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कई बार परीक्षाओं में भी पूछे गए हैं। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आज हमने जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा है भारत के प्रमुख बांध, जो कि आपकी परीक्षा में आपकी हंड्रेड परसेंट मदद ज़रूर करेगा और एक न एक क्वेश्चन इस टॉपिक से ज़रूर आने वाला है।
What if we never?